नमस्कार दोस्तों सीवी टीए परनाव यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का हारदिक स्वागत करता है भारत वर्से सिर्लंका के बीच तीसरा ओडियाई मैच जो की कॉलंबो में खेला जाएगा इस मैच की विनिंग टीम प्रेडिक्सन हम अपने सभी दोस्तों के सामने पेस कर रहे हैं जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है वो सबस्क्राइब के बटन पर क्लिक करके हमारी चैनल को सबस्क्राइब अवश्य कर लें भारत ने तीन मेचे कोई जो ओड़ियाई सीरीज है वो 2-0 से पहले ही जीत ली है दूसरा ओड़ियाई मैच काफी रोमांचक मैच हुआ था हमने हमारी वेबसाइट www.cbtfrnav.com पर इसका ओपन पोस्ट डाला था अब तक दो मैच हुए है दो मैच से दोनों ही मैच हमने विनिंग टीम प्रिटिक्शन डाली हुई है दोनों ही मैच हमारे जीत के खाते के साथ खुले हुए है इस सीरीज में 100% जिल्ट दिया है हमने अब हम बात करते हैं इस तीसरी ओड़ियाई मैच में तीसरी ओड़ियाई मैच काफी अच्छा मैच हो सकता है क्योंकि सीरीलंका वैसे तो इस सीरीज में हार चुकी है लेकिन वो बदला लेगी और भारत नई खिलाड़ियों को मौका दे सकते हैं जिन दोस्तों को हमारी वाटसप पर पेड़ सर्विस लेनी है वो हमारी वाटसप नंबर 87690-37666 हमें वाटसप नंबर पर म Bayside कर सकते हैं हम सब्सक्राइब लेचתर्युच के सब करके हैं चार्ठीए मैच्या करा हुआ है सब दोस्तों को पता है इस ग्राउंड में जो एवरेज स्कोर है, वो 256 स्कोर रहेगा, अगर हम मौसम की बात करें, मौसम है जो ठोड़ी बारिस की संभावना है, बारिस हो भी सकते हैं, नहीं भी हो चकते हैं, अगर हम भारत के अंतिम पांच मेंचों की बात करें, तो पांच में से बात करें, चार अगर स्रिलंका पहले बैटिंग करता है तो दस ओवर का स्कोर है जो 37 से 45 के बीच हो सकता है अगर आप लोग को एक्जेक्ट सेशन की रिपोर्ट्स लेनी हो तो हमें हमारी वाटसप नंबर पर हमें मैसेज करके हमारी प्रीमिम सर्विस ले सकते हैं अगर 50 ओवर लंभी पारी के बीच में बनेंगे और भारत अगर 50 ओवर खेलती है और भारत पहले बैटिंग करती है तो रन 232 से 278 के बीच बन सकते हैं 278 रन के आसपास भारत बना सकती है ऐसे हमारी प्रेडिक्सन है अब हम आते हैं मुद्दे की बात पर जो भारत और सिल्लंका के बीच जो तीसरा मैच होगा इस मैच को जीते हैं